बढ़ते वायू परदुशर के रोकधाम के मन्यज़र राश्टी ए हरित नयाधिकरर एंजीटी ने खेतों में पराली जलाने पर रोक लगा दी है इसके बावजूद कुछ लोग खेतों में पराली जला रहे हैं जिसको लेकर जिलादिकारी की एविजन पांडे ने सक्त रुखत अपनाते हुए सभी SDM तैसिलदार को निर्देश दिये हैं कि किसी भी हालत में खेतों में पराली ना जलाई जाए और इसकी पूरी तरह मानिटरिंग की जाए जिलादिकारी की एविजन पांडे ने कहा कि खेतों में पराली जलाने की सुझना सेटेलाइट से मिल जाती है फिर भी कोई वैक्ति अपने खेतों में पराली जलाता है तो उसकी सुझना ततकाल जिला परशासन को दें जिससे उस वैक्ति पर कारवाही की जा सके इस समझ में गुरुप कुर्णी से विशेश बात करते हुए जिलादिकारी की एविजन पांडे ने कहा अधिके एंजीटी ने पराली के लेके काफी शक्त है कास्तोर पर पराली का जलाते हैं उसी से वायू प्रोदूशन हो जाता है इसका इमेज सैटलेट के जरिये से हम लोगों को भी पता चल जाता है किस किस दिशा पर कहा कहा जल लई है उसी के SDM और तैसलदार और पोलिस मेंगमा सभी लोग लगे हुए हैं इसको जो भी करता है गटना जो पराली जलाता है उनको पर भारी चुर्मना लगता है और बड़े परवाना में जो भी करता है उनको ओपर F.I.R. दर्ज करा के जेल भी बेजा जाता है ताकि ये production संबंदित मामला है और इस समय में जो भी जाड़े में कितने जलता है उसारे एकटा हो करके तो आदमी को भी लोग को भी बहुत हनी करता है कासवर पर जो किसका सास लेने में परिशान होता है वो काफी परिशान हो जाता है आप जानते हैं पहले से हम लोग COVID से लड़ रहे हैं और साथ साथ ये भी जो पराली का जो प्रोडूशन होता है वो भी जूड जाता है हमारे लिए काफी मुश्किल हो जाता है लड़ना मैं आपसे चाहता हूँ कहीं से भी ऐसे गटना कहीं रिपोर्ट होता है तुरंत हमें कंट्रोल रूम में और हमारा नंबर में कोई भी आफीसर नंबर में सुचित करा दीजिए ताकि हम तुरंत जाकर ये बुजाएंगे और साथ साथ जो गटना कहीं है उनको उपर कारवे भी खीएंगे